हाय फ्रेंड्स, मैं फिर से एक नया टॉपिक लेकर उपस्थित हूँ और यह टॉपिक हमारे पीएम के यूएस विजिट को लेकर है। जो बाइडन के राष्ट्रपति चुने जाने के बाद मोदी जी की पहला दौरा होगा। इससे पहले वे 2019 में यूएस विजिट पर गए थे। यदि यह वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो let us start with a new topic which is PM Modi's US visit. PM साहब कल से अपनी व्यस्त यात्रा को शुरू कर रहे हैं। देर रात वे वॉशिंगटन डीसी पहुंचेंगे। तेईस तारीख को अमेरिका के टॉप सीईओ से मुलाकात करेंगे। चर्चा ये भी है कि एप्पल के सीईओ टिम कुक से भी इनकी मुलाकात होगी। हालाँकि यह अभी अनक्लियर है। यह भी चर्चा है कि भारतीय मूल की अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस से भी इनकी मुलाकात होगी। 24 सितंबर को पहली बार क्वाड मीटिंग में इन पर्सन या बोलिए तो फिजिकली ये सम्मिलित होंगे। इसमें भारतीय प्रधानमंत्री, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री, अमेरिका के राष्ट्रपति एवं जापान के प्रधानमंत्री भी सम्मिलित होंगे। और इस मीटिंग का, इस क्वाड मीटिंग का जो परिणाम आएगा वो काफ़ी हद तक विश्व को प्रभावित करेगा। क्वाड बेसिकली एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है जिसका full form quadrilateral security dialogue है। और जैसा कि क्वाड की स्थापना, क्वाड की स्थापना का मेन उद्देश्य इंडो पैसिफिक रीजन में शांति एवं स्थिरता के लिए है और इसके संस्थापक हैं जापान, अमेरिक, जापान, अमेरिका, भारत और ऑस्ट्रेलिया। और उम्मीद यह भी है कि जो बाइडेन और भारतीय प्रधानमंत्री के बीच एक द्विपक्षीय वार्ता भी होगी। दोनों नेताओं के द्वारा पहली बार फिजिकली ये मीटिंग होगा। और इससे पहले जो बाइडेन और भारतीय प्रधानमंत्री वर्चुअली तीन बार इस साल मिल चुके हैं। मार्च में क्वाड वर्चुअल समिट हुआ था, दूसरी बार क्लाइमेट चेंज समिट में और तीसरी बार जी सेवन समिट में। और फाइनली 25 सितंबर को Shri Narendra Modi UN general assembly के छिहत्तरवां सेशन को संबोधित करेंगे। इस संबोधन में कोविड नाइन्टीन महामारी, आर्थिक मंदी, आतंकवाद, अफगानिस्तान आदि मुद्दों पर जोर रहेगा। तो इस टॉपिक में बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.